मुरादाबाद में अमित शाह ने जनसभा को किया संबोधित, मंच से विपक्ष पर जमकर हुए हमलावर, कहा श्री राम 500 साल बाद मनाएंगे घर में अपना बर्थडे। सहारनपुर से चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम योगी ने माफियाओं पर दिया बड़ा बयान, कहा हमने माफियाओं को उल्टा लटकाकर लगा दिया मिर्ची का छौंका। पीलीभीत से अखिलेश ने शुरू किया चुनावी प्रचार, साधा बीजेपी पर निशाना, कहा अग्निवीर योजना से युवा नहीं है खुश, समाजवादी हटाएंगे अग्निवीर योजना। लोकसभा चुनाव के तहत BSP ने जारी की उम्मीदवारों की चौथी सूची, कुल 9 उम्मीदवारों में 3 ब्राह्मण, 2 मुस्लिम और बाकी ओबीसी और दलित को दिया टिकट। लखनऊ के निजी अस्पताल पर ओम प्रकाश राजभर ने लगाया गंभीर आरोप, मां के निधन के बाद कहा अस्पताल ने 4 दिन में लूट लिए 4 लाख, फिर भी नहीं किया सही से इलाज, डिप्टी सीएम को दी शिकायत। मुरादाबाद से गृह मंत्री अमित शाह विपक्ष पर हुए हमलावर, माफियाओं पर बोले योगी, उल्टा लटकाकर लगा दिया छोंका। पीलीभीत से बोले अखिलेश, समाजवादी हटाएंगे अग्निवीर योजना। ईद पर बाबरी पक्षकार से मिले पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास। बहुजन समाज पार्टी ने जारी की उम्मीदवारों की चौथी सूची। निजी अस्पताल पर ओम प्रकाश राजभर ने लगाए गंभीर आरोप। आज मुरादाबाद में अमित शाह ने जनसभा को संबोधित कर बीजेपी प्रत्याशियों के समर्थन में वोट की अपील की। इस दौरान वह विपक्ष पर जमकर हमलावर दिखे। साथ ही कहा कि श्रीराम 500 साल बाद अपने घर में बर्थडे मनाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने 10 साल में देश की तस्वीर बदली है। अमित शाह ने कांग्रेस पर हमला करते हुए कहा कि 70 साल से कांग्रेस अनुच्छेद 370 को एक बच्चे की तरह अपनी गोद में दूध पिलाती नजर आई। आपने मोदी जी को दूसरी बार पीएम पद पर बैठाया और मोदी जी ने 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 खत्म कर दिया। उन्होंने कहा कि आज हमारा तिरंगा गर्व के साथ वहां लहरा रहा है। मोदी जी के नेतृत्व में कश्मीर हमेशा के लिए भारत के साथ हो चुका है। अमित शाह कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे पर भी जमकर बरसे। उन्होंने कहा, खड़गे जी कहते थे राजस्थान और यूपी वालों का कश्मीर से क्या लेना देना। मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि मुरादाबाद का बच्चा बच्चा कश्मीर के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार है। बता दें, इस चुनाव में बीजेपी 370 को भी बड़ा मुद्दा बनाने की तैयारी में है। सहारनपुर से चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए सीएम योगी विपक्ष पर जमकर हमलावर हुए। उन्होंने कहा, SP, BSP और कांग्रेस एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। ये लोग माफियाओं को संरक्षण देने का काम करते हैं। बीजेपी ने दंगाइयों पर कार्रवाई की, हमने माफियाओं को उल्टा लटकाकर नीचे से मिर्ची का छौंका लगा दिया। कहा, जातिवादी राजनीति करने वालों ने सहारनपुर को मजहबी उन्माद का केंद्र बना दिया है।
पीलीभीत से SP प्रत्याशी भगवत शरण के लिए जनता से वोट की अपील करते हुए अखिलेश यादव बीजेपी पर जमकर हमलावर हुए। बता दें, लोकसभा चुनाव के लिए प्रचार के लिए अखिलेश यादव की पहली रैली थी। उन्होंने रैली में पीएम मोदी, जितिन प्रसाद और वरुण गांधी को लेकर भी तंज कसा। कहा, बीजेपी की पहचान ही झूठ और लूट है। पीलीभीत से अखिलेश यादव ने पीएम मोदी पर भी तंज कसा। कहा, बड़े बड़े नेता पीलीभीत आकर अपनी बात रख चुके हैं। पीलीभीत का नाम सुनते ही उनके चेहरा पीला पड़ जाता है। अखिलेश ने अग्निवीर योजना की बात करते हुए कहा कि युवाओं की चार साल की नौकरी है, जिससे युवा खुश नहीं है। समाजवादी लोग इसे हटाएंगे। कहा, बीजेपी एक बार फिर आ गई तो खाकी वर्दी वालों को भी तीन साल की नौकरी कर देगी। BSP ने उम्मीदवारों की चौथी सूची जारी की। आजमगढ़ से भीम राजभर, गोरखपुर से जावेद सिमनानी, घोसी से बालकृष्ण चौहान, एटा से मोहम्मद इरफान, धौरहरा से श्याम किशोर अवस्थी, फैजाबाद से सच्चिदानंद पांडे, बस्ती से दयाशंकर मिश्रा, चंदौली से सत्येंद्र कुमार मौर्य और रॉबर्टगंज से धनेश्वर गौतम उम्मीदवार हैं। आजमगढ़ के भारतीय जनता पार्टी जिला कार्यालय पर शुक्रवार को दिन में प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने सदर विधानसभा संचालन समिति, मंडल अध्यक्षों, शक्ति केंद्र संयोजकों और प्रभारियों के साथ बैठक कर आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर रणनीति तय की। इस दौरान उन्होंने पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं को उनकी जिम्मेदारियों के प्रति सचेत करते हुए उनके निर्वहन को लेकर तत्पर रहने को कहा। कृषि मंत्री ने प्रत्येक पदाधिकारी से चुनाव को लेकर चर्चा की और जिम्मेदारी के बारे में पूछा। मीडिया से बातचीत में कृषि मंत्री ने कहा कि लोकसभा 2024 चुनाव में 400 पार के लक्ष्य के साथ भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है और तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक बार फिर पीएम बनाएंगे। इसी उद्देश्य को लेकर वह दो दिन से आजमगढ़ में है। यहां पर आजमगढ़ लोकसभा और लालगंज लोकसभा के सीट हैं और एक दिन पूर्व तीन विधानसभा के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। आजमगढ़ सदर में चौथी बैठक है। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश राजभर की मां जितना देवी का गुरुवार रात निधन हो गया। उनकी उम्र पचासी वर्ष थी। जितना देवी फेफड़े की बीमारी से पीड़ित थीं और केजीएमयू में इलाज करा रही थी। पार्टी ने जानकारी दी उनका पार्थिव शरीर वाराणसी स्थित पैतृक गांव फतेहपुर खौदा ले जाया जा रहा है। इस घटना पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश राजभर की माता जितना देवी के निधन पर शोक जताया और दिवंगत आत्मा की शांति की कामना की। यूपी सरकार में पंचायत राज्य मंत्री ओपी राजभर ने लखनऊ के एक निजी अस्पताल पर लूट का आरोप लगाया है। उनका कहना है कि उनकी मां के इलाज में पिछले चार दिन में चार लाख रुपए लूट लिए गए और इलाज भी ठीक से नहीं किया। राजभर ने इनकी शिकायत स्वास्थ्य मंत्री और डिप्टी सीएम से की है।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अपना प्रभाव रखने वाले नागर बंधु यानी मलुक नागर और लखी राम नागर के आरएलडी में शामिल होने से एनडीए गठबंधन के मजबूत होने के आसार हैं। नागर परिवार का गुर्जर समाज में खासा प्रभाव माना जाता है। नागर परिवार के आरएलडी ज्वाइन करने पर BSP को बड़ा झटका लगा है। BSP ने लोकसभा चुनाव के तहत उम्मीदवारों की चौथी सूची जारी कर दी है। इस लिस्ट में नौ लोकसभा क्षेत्र के लिए उम्मीदवारों का ऐलान किया गया है। बता दें, तीसरे चरण के चुनाव में आज नामांकन शुरू हो गया है। BSP की चौथी सूची में शामिल कुल नौ उम्मीदवारों में तीन ब्राह्मण, दो मुस्लिम, बाकी ओबीसी और दलित को टिकट दिया गया है। BSP ने पहली सूची में 16, दूसरी लिस्ट में 9 और तीसरी लिस्ट में 12 कैंडिडेट के नामों का ऐलान किया था, जिसमें मथुरा कैंडिडेट बदलना भी शामिल था। अब चौथी सूची के 9 कैंडिडेट को लेकर यूपी की 80 में 45 सीटों पर BSP उम्मीदवारों की घोषणा हो चुकी है। मुजफ्फरनगर में बीजेपी नेता निधीश राज गर्ग ने संदिग्ध परिस्थितियों में खुद को गोली मार ली। गोली लगने से बीजेपी नेता गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे आनन फानन में आनंद हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जहां उसका उपचार चल रहा है। वहीं घायल भाजपा नेता निधीश राज गर्ग से मुलाकात करने के लिए राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार कपिल देव अग्रवाल आनंद हॉस्पिटल पहुंचे, जहां उन्होंने उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की। तिहाड़ जेल से रिहा होने के बाद आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद संजय सिंह बाराबंकी पहुंचे। यहां संजय सिंह ने अपनी पत्नी के साथ देवा शरीफ मजार पर पहुंचकर सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर चादर चढ़ाई और दुआ मांगी। इस दौरान संजय सिंह मीडिया से नहीं मिले और मजार पर चादर चढ़ाने के बाद बाराबंकी निकल गए। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर तीसरे चरण के नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। 19 अप्रैल तक नामांकन किए जाएंगे। 13, 14 और 17 अप्रैल को अवकाश रहेगा। ऐसे में एमजी रोड पर जुलूस के चलते जाम रहने की संभावना है। नामांकन को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। यूपी के किसानों को सरकार टेक्नोलॉजी से जोड़ने की कोशिश कर रही है। इसी के तहत अब यूपी के किसानों को खेती में काम करने के लिए ड्रोन भी मददगार साबित होंगे। इसके लिए सरकार से मंजूरी मिल गई है, लेकिन इसके लिए कानपुर का सर्टिफिकेट लेना जरूरी होगा। सरकार का मानना है कि खेती में टेक्नोलॉजी के प्रयोग से किसानों को अधिक लाभ होगा। आगरा से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां मियां बीवी में आईपीएल और सीरियल देखने के लिए टीवी के रिमोट को लेकर विवाद हो गया। बात इतनी बढ़ गई कि मामला थाने तक जा पहुंचा। पुलिस ने पति पत्नी की काउंसलिंग की, जिसके बाद परामर्श केंद्र में समझौता किया।
रोजमैन के रूप में पहचाने जाने वाले बरेली के आदित्य सिंह बिना मिट्टी के 100 तरह के गुलाब उगा रहे हैं। आदित्य बरेली के गणेश नगर के रहने वाले हैं। इनका अपना एक यूट्यूब चैनल भी है जहां वह लोगों को गुलाब उगाने के तरीकों के बारे में बताते हैं। उनका मानना है कि उनके चैनल से ट्रेनिंग लेकर कोई भी अपने घर में गुलाब उगा सकता है। यूपी पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में पुलिस ने मास्टरमाइंड को गिरफ्तार कर लिया है। उसके बाद उससे जुड़े 35 एजेंट और 20 कंप्यूटर लैब भी पुलिस के रडार पर हैं। पूछताछ में रवि ने 35 लोगों के नाम का खुलासा किया है जो इससे सक्रिय रूप से जुड़े हुए थे। बताया जा रहा है कि इनमें सभी आरोपियों के मोबाइल बंद हैं। पुलिस इन सबकी तलाश में जुटी है। कांच की बढ़ती कीमतों को देखते हुए शराब बनाने वाली कंपनियों ने बड़ा फैसला लिया है। बताया जा रहा है कि अब शराब प्लास्टिक की बोतलों में बिका करेगी। इसकी पैकिंग को स्मार्ट बनाने के साथ साथ इसे हिप बोतल का नाम दिया गया है। बता दें कि लंबे समय से शराब कांच की बोतलों में आती थी, मगर पिछले कुछ समय से कांच की कीमतों में भारी इजाफा देखने को मिला है। अलीगढ़ में छोटे से विवाद ने बड़ी वारदात का रूप ले लिया, जहां महज बाइक हटाने को लेकर हुई कहासुनी में दबंग बाइक मालिक ने अपने परिजनों के साथ मिलकर रिक्शा चालक पर चाकुओं से हमला कर दिया। इस मामले में एक महिला सहित तीन लोग लहूलुहान हो गए। वारदात को अंजाम देकर हमलावर मौके से फरार हो गए। सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उनका उपचार किया जा रहा है। कन्नौज में कुछ अराजक तत्वों ने बाबा भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया। घटना से पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। मौके पर पहुंची पुलिस से नाराज ग्रामीणों ने नई प्रतिमा स्थापित करने की मांग की। घटना से लोगों में काफी रोष है। अलीगढ़ की कोतवाली सिविल लाइन क्षेत्र के रेलवे स्टेशन स्थित रोशनी होटल में आग लगने के चलते एक व्यक्ति की मौत हो गई थी, जिसके बाद प्रशासन और अलीगढ़ विकास प्राधिकरण की टीमों के द्वारा छह होटलों को सील कर दिया गया है। साथ ही होटल के मालिकों को नोटिस थमा दिया गया है। अवैध रूप से संचालित होटलों के मालिक से फायर की एनओसी और एडीए से होटल के नक्शे मांगे गए तो होटल संचालक के द्वारा कोई दस्तावेज जांच टीम को नहीं दिखाए गए, जिसके चलते जांच टीम ने अवैध रूप से संचालित छह होटलों को सील करते हुए उनके मालिकों को नोटिस दिया है। कन्नौज में पुरानी रंजिश के चलते दो पक्षों में विवाद हो गया, जिसका वीडियो भी अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। पथराव की पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई। एक पक्ष का आरोप है कि पथराव में एक व्यक्ति घायल हुआ था। घायल की फर्रुखाबाद के निजी अस्पताल में मौत हो गई। पुलिस पोस्टमार्टम के आधार पर कार्रवाई की बात कर रही है। अब्बास अंसारी से मिलने उसके परिजन जिला जेल पहुंचे। अब्बास के भाई उमर अंसारी और अब्बास की पत्नी निकहत भी बच्चों के साथ जेल पहुंची। अब्बास गाजीपुर जेल में कस्टडी पैरोल के तहत है। अब्बास की कस्टडी पैरोल आज खत्म हो गई है। अब्बास 13 अप्रैल को कासगंज जेल पहुंच जाएगा।
बाबरी पक्षकार रहे इकबाल अंसारी के आवास पर रामलला के प्रधान पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास पहुंचे। इकबाल अंसारी को ईद की बधाई दी। सपरिवार इकबाल अंसारी ने रामलला के प्रधान पुजारी का भी स्वागत किया। ईद के मौके पर रामलला के पुजारी ने इकबाल अंसारी के आवास से हिंदू मुस्लिम एकता के साथ पर्व मनाने का संदेश दिया। आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा, मैं आज इकबाल भाई के घर ईद की मुबारकबाद देने आया हूं। इस समय हमारे यहां रामनवमी का पर्व चल रहा है। मैं कामना करता हूं कि मुस्लिम भाइयों के भावना की पूर्ति हो। इकबाल बाबरी पक्ष के पक्षकार हैं और मैं राम जन्मभूमि का पुजारी हूं। हमारे पर्व में इन लोगों की भी पूरी सहभागिता रहती है। इस तरह हम भी अपने योगदान देने के लिए आए हैं। हापुड़ में आज समाजवादी पार्टी के पूर्व कैबिनेट मंत्री शाहिद मंजूर गठबंधन और SP की प्रत्याशी सुनीता वर्मा के चुनावी कार्यालय का उद्घाटन करने के लिए पहुंचे। यहां पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले फीता काटकर कार्यालय का शुभारंभ किया। उसके बाद मंच पर पहुंचकर उन्होंने जनता से गठबंधन के प्रत्याशी के समर्थन में वोट करने की अपील की। उन्होंने बताया कि मेरठ हापुड़ लोकसभा की जनता ही नहीं बल्कि देश की जनता को फर्जी लोग नहीं चाहिए। यहां राम सभी के दिलों में बसे हैं। यहां किसी फर्जी राम की जरूरत बिल्कुल नहीं है।